दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं कि सामद्रिक शास्त्र के अनुसार शामद्रिक शास्त्र के विविन अंगों के फलादेश करता है उसी प्रकार से आज नाभी के बारे में शामद्रिक शास्त्र के अनुसार जानेंगे कि नाभी हमारे शास्त्र का एक बहुत ही अभिन अंग है और नाभी के द्वारा बहुत सारे जीवन के रहस्यों को जाना जा सकता है। हिंदू शास्रों के अनुसार नाभी हमारी जीवन उर्जा का केंद्र है। कहते हैं कि मृत्यों के बाद भी प्राण नाभी में 6 मिनट तक रहते हैं। शरीर में दिमाग से भी महत्वपून स्थान है नाभी का। नाभी शरीर का प्रतम दिमाग होता है जो कि प्राण वायू से संचालित होता है। दोस्तों व्यक्ति के नाभी की बनावट और उनकी कुछ विशेश बातों को आधार पर वविश्य और व्यक्तित्तों के बारे में बताया जा सकता है। आए जानते हैं नाभी के प्रकार और उनसे मिलने वाले शुब अशुब फलों को। दोस्तों जिन स्रीय अबरुष की नाभी गहरी होती है वे संदर्य प्रेमिय होते हैं बहुत ही रोमांटिक मिज़ास के होते हैं बहुत ही मिलन सार विक्ति होते हैं इन्हें जीवन साती बहुत संदर्य मिलता है जो कि इनकी पकपक पर हमेशा साहता करता है जिन महिलाओं या पुरुषों की नाभी लंबी और वक्री होती है यानि कि टेड़ी वे आत्म विश्वास से भरे हुए लोग होते हैं और आत्म निर्भर रहने वाले होते हैं जिनकी नाभी दोस्तों गोल होती है वे आशाबादी भुद्धिवान और बहुती दयालुप प्रकरति के आदमे होते हैं ऐसे व्यक्ति का विवावा यानि कि वेवाईक जीवन बहुत जादा सुख में गुजरता है और आनंद से रहने वाल लोग कमजोर होते हैं शरीर के रूप से और नकारात्मक प्रभाव ऐसे वक्तियों के ओपर विशेश रूप से होते हैं ऐसे लोग अक्सर काम को अधूरा छोड़ देते हैं जिसके कारण उन्हें कामिया भी ने मिलती और वह अपने सुभाव से बहुत सी जादा चड़-चड सुभाव के होते हैं जिन लोगों की नाभी ऊपर की और बड़ी और गहरी दिखाई देती है तो ऐसे लोग हसमुक प्रवर्ति के होते हैं हमेशा हसने वाले प्रसंदमुक रहने वाले और मिलनसार सुभाव के होते हैं उबरी हुई और बड़ी हुई नाभी है तो ऐसे लो जिद्धी प्रवर्ति के होते हैं, अंडाकार नाभी वाले लोग सोचने में अपना समय गवा कर हाथ आया मौका छोड़ देते हैं, चोड़ी नाभी वाले लोग शक करने वाले होते हैं, चोटी-चोटी बात पर अपने पार्टनर के प्रति या लोगों के प्रति शक करने वा जिन लोगों की नाभी उपर से नीचे आती हुई दो भागों में बटी हुई दिखाई दे तो ऐसे लोग आर्थिक और पारव्यारिक और सेहत की दृष्टी से काफी मजबुत दिखाई पड़ते हैं दोस्तों जिन व्यक्तियों की नाभी उपरी हुई होती है वो बहुत भावुक प्रवितिके होते हैं चोटी-चोटी बातों पर बहुत जल्दी रोना दोना या भावुक हो जाना परहिशान हो जाना इनका सुभाव होता है ऐसे लोगों का हरदय साफ और स्वच होता है और यह दिखने में भी काफी आकरशक और एट्रेक्टिव होते हैं इस तरह की नाभी वाले लोग अक्सर किंद्र में रहना पसंद करते हैं और हमेशा वही पाने की कोशिश करते हैं जो वह चाते हैं ऐसे लोग जिन्देगी भ आम तोर पर शरीर के केंद्रों में यानि मध्य में होती है लेकिन कुछ लोगों की नाभी केंद्र से कुछ हटकर होती है इस तरह की व्यक्ति काफी रोमांटिक और मजाकिय होते हैं लेकिन वह संबेदनशिल भी होते हैं और चीजों को गंभिरता से भी लेते हैं ऐसे के लिए नया पाने के लिए सोचते हैं दोस्तों जिन विक्ति की नाभी का आकार छोटा और लंबा यानि कि लंबवत हो तो ऐसे लोगों का हर्दे काफी बड़ा होता है वो दूसरों की मदद के लिए हमेशा आगे बढ़ते रहते हैं अलाकि छोटे से छोटा और बड़े से बड़ा दुख किसी के साथ भी साचा नहीं करते हैं वो हमेशा अपने दिल में रखते हैं इन बातों को दोस्तों लंबी और वक्री यानि कि टेड़ी नाभी जिन लोगों की नाभी लंबी और वक्री होती है उनमें आत्मविश्वास पूरा होता है ऐसे लोगों ऐसे और जान पहचान बढ़ाना अच्छा लगता है अलाकि ऐसे लोग दूसरों पर बहुत कम विश्वास करने वाले होते हैं साथ ही अपने भावनाओं पर पूरी तरह नियंद्रन रखने वाले होते हैं दोस्तों नीचे की और जुकी हुई नाभी जिनकी नाभी नीचे की और जुकी हुई हो तो ऐसे व्यक्ति में काफी उर्जा की कमी मालुम होती है वे काम को लेकर जादा उत्साइथ नहीं होते हैं लेकिन जो भी काम करते हैं वह उसे पूरा और बहतर करके देते हैं ये आलसी तो होते हैं लेकिन बहुत तेज दिमाग वाले होते हैं इसी के चलते इनका जीवन पहतर और बहतर बनता रहता है मित्रों दोनों और चोड़ाई में फैली हुई नाभी पेट के दोनों और चोड़ाई में फैली हुई नाभी ऐसी नाभी होने पर तो ऐसे विक्ति आसानी से किसी पर भी भरोसा नहीं करते हैं ये हमेशा आने वाली समस्या को लेक करके सतरक देते हैं और समय पर उसको खत्म भी कर देते हैं ऐसे लोग पुलिस बकील या फिर प्रशास्निक सेवा में जाते हैं यह लोग उन लोगों के बारे में बहुत प्रभा करते हैं जो उनके करीब होते हैं दोस्तों सामद्र शास्त के अनुसार नाभी जिन स्त्री प्र बहुत अच्छा रहता है, बहुत बुद्धिमान भी होते हैं, उनके घ्रदे में दया की भावना हमेशा रहती है, और अपनी दयालुता से कृपा प्राप्टी करते रहते हैं, इसलिए यह यहां भी और जिस परिवार में, जिस कारिक्षित्र में भी हो, वहां हमेशा सम्बा पाते रहते हैं। उनका जो वहवाईग जीवन वह भी आम तोर पर सुख में बना रहता है। उपर को उठीवी ना भी अक्सर सुंदर्य प्रेमता को दर्शाते हैं। ऐसे लोगों को भागे के वल पर अचानक सफलता हैं या फिर धन प्राप्ती बार-बार होती रहती हैं। इन्हें साथी या सहयोगी हमेशा बहुत अच्छे स्थर के प्राप्त होते रहते हैं। दोस्तों ना भी अत्य दिख यदि गहरी हो तो वह वव्यक्ति को भावक तो बनाते ही हैं। लेकिन ऐसे लोग महिलाएं हों चैपुरुश हों बहुत ही चिकनी चुपडी बातों को करने वाले बहुत मीठी बातों को करने वाले होते हैं। और उनका हरदे दोस्तों के पड़ती किसी लोलूपता के आकर्शन में रहता है। और बात विचार पर बार बार चिंता करने वाले और स्वाससंबंदी समस्याएं भी प्रभावित इनको करती रहती हैं। दोस्तों समतल बिलकुल न गहरी और न उभरी हुई ऐसी नावियां जिनकी भी हो अस्त्रिपुरुश अत्वा तो ऐसे व्यक्तियों को थोड़ा संबल करी रहना चाहिए। कारण यह है कि ऐसे अस्त्रिपुरुशों के मिजाज का कोई भरोसा नहीं होता है। यह कभी भी किसी भी बात पर गलत या मतलब निकाल करके आपको यह स्वयम को कस्ट पहुचा सकते हैं। उनमें एक बड़ी कमी होती है कि किसी में गुण कम और कमी खामियां ज़्यादा दिखी जाती हैं। इसलिए आम तोर पर उन से मित्रता लंबे समितक रखना अच्छा नहीं माना जाता। आम तोर पर नाभियां जो है वो गहरी होती हैं। और गहरी नाभियां ही सबसे उत्तम और स्षेष्ट फल देती हैं। यदि नाभि बिलकुल न जुकीवी हो न नंबी हो न ठेड़ी हो और बिलकुल लंबे आकार में और अंदर की तरफ हो। गोल गहरी बिलकुल न चोड़ी नाहीं जादा उठीवी। ऐसी नाभियां हमेशा अच्छी रहती हैं। ये नाभियां दरशाती हैं कि ऐसे व्यक्ति उरजावान होते हैं। उत्साह में प्रफमस्तान पर होते हैं अपने कारियों को पूर्ण करने वाले होते हैं। और स्वास्त से संबंदित ऐसे व्यक्ति बिलकुल स्वस्त और अच्छे होते हैं। इनको कभी कबार ही बिमारियां या अस्वस्तता दिखाई देती हैं अत्वा अत्वा ऐसे ब्यक्ति जो हैं हमेशा स्वस्त और मस्त रहने वाले होते हैं दोस्तों और भी प्रकार है नाभियों के अगली वीडियो से में हम आपको पूरी तरीके से और भी प्रकार नाभियों के और उनके उनसे जुड़े जो भी फल है वो आपको हम वीडियो के मात्म से बताएंगे